Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोगों की यहाँ पर NCERT History Class-12 की पाठ्यपुस्तक भारतीय इतिहास के कुछ विषय भाग दो चल रही है। आज आपका इसी क्रम में अध्याय पांचवा है। यहाँ पर हम लोग यात्रियों के नजरिए समाज के बारे में उनकी समझ, इसका Part-2 कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। Part-1 में हम लोगों ने 10वीं से लेकर 17वीं सदी के बीच में भारत में आए कुछ विदेशी यात्रियों के बारे में पढ़ा था, जिनमें हमने अल बिरूनी, इब्न बतूता और बर्नियर के बारे में प्रमुख रूप से जाना था। तो आज के अध्याय में Part-2 में हम इन लोगों के छोड़े गए वृत्तांतों का अध्ययन करेंगे कि इन लोगों ने अपने वृत्तांतों में भारत की छवि को कैसे गढ़ा है, भारत की छवि को कैसे प्रस्तुत किया है, वो सब बातें हम यहाँ पर Part-2 में डिस्कस करेंगे। तो आज आपकी हेडिंग पड़ेगी इब्न बतूता तथा अनजाने को जानने की उत्कंठा। उत्कंठा का अर्थ होता है तीव्र इच्छा। तो आप लोग हेडिंग डाल लीजिए इब्न बतूता तथा अनजाने को जानने की उत्कंठा। जैसा कि आप लोग जानते हैं, जो इब्न बतूता है ये 14वीं सदी में मोरक्को से भारत में आया था और ये जब दिल्ली आया था तो उस समय तक हमारा पूरा उपमहाद्वीप ऐसे वैश्विक संचार तंत्र का हिस्सा बन चुका था जो पूर्व में चीन से लेकर पश्चिम में उत्तर पश्चिमी अफ्रीका और यूरोप तक फैला हुआ था। यानी कहने का मतलब यह था कि हमारा जो पूरा उपमहाद्वीप है 14वीं सदी तक वैश्विक संचार तंत्र का हिस्सा बन चुका है। यानी कहने का मतलब यह है कि हमारे देश का जो व्यापार वगैरह है वो केवल भारत तक ही सीमित नहीं था, बल्कि इस समय तक आप ये देखेंगे पूर्व में चीन से लेकर पश्चिम में उत्तर पश्चिमी अफ्रीका और यूरोप तक हमारा व्यापार उस समय हो रहा था और इसी वजह से ये वैश्विक संचार तंत्र क्रिएट हो गया था। जैसा कि हमने देखा है कि इब्न बतूता ने स्वयं इन क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर यात्राएं की, पवित्र स्थलों को देखा, विद्वान लोगों और शासकों के साथ समय बिताया, कई बार वह काजी के पद पर भी रहा और शहरी केंद्रों की विश्ववादी संस्कृति का उपभोग किया। विश्ववादी संस्कृति से अभिप्राय यह है कि शहर जो थे विविध प्रकार की गतिविधियों के केंद्र थे। शहर न केवल वाणिज्यिक बल्कि राजनीतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक सभी प्रकार की गतिविधियों के केंद्र थे। तो शहरों में केवल कोई एक प्रकार की संस्कृति के लोग नहीं थे, बल्कि वहां पर विदेशों से आने वाले लोग भी थे, विदेशों से आने वाले व्यापारी भी होते थे। तो इस वजह से शहर जो थे विश्ववादी संस्कृति के द्योतक बन गए थे। तो इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है शहरी केंद्रों की विश्ववादी संस्कृति का उपभोग किया। अब देखिए यहाँ पर कुछ चीजें हैं जिनके बारे में इब्न बतूता ने भारत में पहली बार देखा है। क्योंकि उसके देश के लिए ये चीजें नई थी तो उसने इसका वर्णन जो है अपने वृत्तांत में किया है। नारियल तथा पान, नारियल तथा पान जो है इससे मोरक्को देश के जो निवासी थे वो अवगत नहीं थे, तो इसके बारे में इब्न बतूता ने उन्हें अपने वृत्तांत के जरिए बताया है। इब्न बतूता की चित्रण की विधियों के कुछ बेहतरीन उदा-, उदाहरण उन तरीकों में मिलते हैं जिनसे वह नारियल और पान, दो ऐसी वानस्पतिक उपज जिनसे उसके पाठक पूरी तरह से अपरिचित थे, का वर्णन करता है। उसके पाठक का मतलब क्या है कि उसके देश के जो पाठक थे इससे अवगत नहीं थे, तो इसका वर्णन इसने अपने वृत्तांत में किया है। तो यहाँ पर आपने देखिए 15 पॉइंट Part-1 में लिख लिए थे, अब आप 16वां पॉइंट यहाँ पर लिखेंगे।
इसमें लिखेंगे, इसमें आप लिखेंगे, इब्न बतूता ने दो ऐसी वानस्पतिक उपज का वर्णन किया है जिससे, जिनसे उसके पाठक पूरी तरह से अपरिचित थे। इसी में पहला सब पॉइंट, पहला नारियल और दूसरा पान, पान का पत्ता, मतलब पान से मतलब पान का पत्ता। तो ये दो चीजें हैं जिनसे मोरक्को देश के निवासी परिचित नहीं थे। तो इसने सबसे पहले जो यहाँ पर नारियल है, नारियल के बारे में क्या लिखा है, नारियल के वृक्ष के बारे में बोला है कि ये वृक्ष स्वरूप से सबसे अनोखे और प्रकृति में सबसे विस्मयकारी वृक्षों में से एक है। ये हूबहू खजूर के वृक्ष जैसे दिखते हैं, यानी बिल्कुल लंबे उसी तरह के होते हैं। इनमें कोई अंतर नहीं है सिवाय एक अपवाद के। एक से काष्ठफल प्राप्त होता है, दूसरे से खजूर। यानी नारियल जो होता है, काष्ठफल का मतलब क्या होता है, लकड़ी के फल जैसा दिखता है, बहुत कठोर होता है, इस वजह से इसको इसने काष्ठफल बोला है। नारियल के अलावा इसने जो पान के पत्ते हैं, पान के पत्ते के बारे में भी देखा है, तो बोला है पान एक ऐसा वृक्ष है जिसे अंगूर लता की तरह उगाया जाता है, पान का कोई फल नहीं होता और इसे केवल इसकी पत्तियों के लिए ही उगाया जाता है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर इसने पहली बार देखी हैं, क्योंकि ये चीज़ें इसके देश में नहीं होती थी, तो इसका वर्णन इसने अपने वृत्तांत में किया है। तो आपने सोलहवें पॉइंट जैसा मैंने बताया था वैसा आपने नोट डाउन भी कर लिया है। अब देखिए इब्न बतूता ने जो है भारतीय शहरों के बारे में भी लिखा है। उसने भारतीय शहरों के बारे में क्या-क्या देखा है, किस तरह से उसने भारतीय शहरों को महसूस किया है, वो सब चीज़ें लिखी हैं। तो अब आप लोग क्या करेंगे, इसी में ही एक सब हेडिंग डाल देंगे, इब्न बतूता और भारतीय शहर। देखिए इब्न बतूता भारत में, जैसा कि आप लोग जानते हैं, पूरे उपमहाद्वीप में लगभग घूमा है। तो उपमहाद्वीप में घूमने के दौरान वो यहाँ के शहरों में भी घूमा है, उसने शहरों की संस्कृति को भी देखा है कि शहर किस प्रकार के केंद्र थे। तो इब्न बतूता ने उपमहाद्वीप के शहरों को उन लोगों के लिए व्यापक अवसरों से भरपूर पाया जिनके पास आवश्यक इच्छा है, साधन है और कौशल था। यानी इसका मानना यह था कि यहाँ के शहर जो है अवसरों से भरपूर है, यानी अगर किसी के अंदर कुछ करने की ललक है तो ऐसा नहीं है वो कुछ करना पाए, वो अच्छा खासा आगे ग्रो कर सकता है, ऐसा इसका मानना था। ये शहर घनी आबादी वाले समृद्ध थे, सिवाय कभी-कभी युद्धों और अभियानों से होने वाले विध्वंस के। यानी कहने का मतलब कि है कुछ शहरों पर युद्धों का, विध्वंसों का असर पड़ जाता था, बाद बाकी भारतीय शहर जो थे काफी ज्यादा समृद्ध इसने देखे हैं। इब्न बतूता के वृत्तांत से ऐसा प्रतीत होता है कि अधिकांश शहरों में भीड़ भाड़ वाली सड़कें और चमक दमक वाले रंगीन बाजार थे। यानी इब्न बतूता के वृत्तांत ये बताते हैं कि, कि जो शहर थे यहाँ पर भीड़ भाड़ वाली सड़कें होती थी और चमक दमक वाले रंगीन बाजार थे।
इब्न बतूता जो है दिल्ली को एक बड़ा शहर, विशाल आबादी वाला भारत में सबसे बड़ा बताता है। यानी इसका मानना यह था कि दिल्ली जो है भारत का सबसे बड़ा शहर है। इसके बाद इसने दौलताबाद, जो कि महाराष्ट्र में, दौलताबाद भी कम नहीं था और आकार में दिल्ली को ये चुनौती देता था। यानी कहने का मतलब ये था, इसके वृत्तांतों में दिखाया गया है कि दौलताबाद भी लगभग दिल्ली के बराबर इसने माना है। तो हम यहाँ पर बातें तो बहुत सारी हैं, लेकिन हम यहाँ पे पॉइंट भी नोट डाउन करते जाएँगे। तो यहाँ पर अब आप लोग सत्रहवां पॉइंट यहाँ पर लिखेंगे। इसमें आप लिखेंगे, इब्न बतूता ने भारतीय शहरों को, इब्न बतूता ने भारतीय शहरों को व्यापक अवसरों से भरपूर पाया। इसी में सब पॉइंट, पहला सब पॉइंट, शहर घनी आबादी वाले, शहर घनी आबादी वाले तथा समृद्ध थे। इसी में सेकंड सब पॉइंट, अधिकांश शहरों में भीड़ भाड़ वाली सड़कें तथा चमक दमक वाले रंगीन बाजार थे। ये आपका सेकंड सब पॉइंट। देखिए, थोड़ा सा संशोधन मैं आप करने के लिए कह रहा हूं और आप कर लीजिए। जो आपने सत्रहवां पॉइंट लिखा है तो इसमें आप ये और ऐड कर देना, इब्न बतूता ने अपने वृत्तांत में, यानी भारतीय शहरों से पहले, देखिए कभी-कभी क्या होता है, कोई शब्द जैसे रह गया है, जैसे आपने लाइन लिखी है, तो आप क्या किया कीजिए, यहाँ पर एक एरो मार्कर थोड़ा सा नीचे लिख दीजिए, यानी नीचे लिख देना अपने वृत्तांत में, जिससे कि ये सारी जो चीज़ें विशेषताएं बता रहे हैं तो इसके वृत्तांत से संबंधित ही हैं। ये सब जो चीज़ें आप यहाँ पर देख रहे हैं ये सब इसके वृत्तांत का ही हिस्सा है, ठीक है। तो इसी में आप लिख, मतलब पहले वाले सत्रहवां जो पॉइंट है उसमें थोड़ा संशोधन कर लेना कि इब्न बतूता ने अपने वृत्तांत में भारतीय शहरों को व्यापक अवसरों से भरपूर बताया है, ठीक है, पाया की जगह कर देना बताया है, ठीक है। तो सेकंड सब पॉइंट आपने लिख लिया होगा, अधिकांश शहरों में भीड़ भाड़ वाली सड़कें तथा चमक दमक वाले और रंगीन बाजार थे। इसी में ही थर्ड सब पॉइंट, Ibn Battuta Delhi को एक बड़ा शहर, कॉमा विशाल आबादी वाला तथा भारत में सबसे बड़ा बताता है। सत्रह का चौथा सब पॉइंट, दौलताबाद ब्रैकेट में महाराष्ट्र, दौलताबाद भी कम नहीं था और आकार में दिल्ली को चुनौती देता था। ये सत्रह का चौथा सब पॉइंट है।
तो देखिए यहाँ तक आपने सत्रह के चार सब पॉइंट नोट डाउन कर लिए इसके बाद कुछ और वर्णन है, जैसे दिल्ली के बारे में इसने क्या क्या देखा है वो चीज़ बताई है इसने। दिल्ली जिसे तत्कालीन ग्रंथों में अक्सर दिल्ली नाम से उद्घृत किया गया था, इसका वर्णन इब्न बतूता ने इस प्रकार किया है। दिल्ली बड़े क्षेत्र में फैली फैला घनी जनसंख्या वाला शहर है। शहर के चारों ओर बनी प्राचीर अतुलनीय है। प्राचीर का मतलब होता है दीवार। दीवार की चौड़ाई इसने ग्यारह हाथ बताई है, यानी एक हाथ लगभग बीस इंच के बराबर होता है। और इसके भीतर रात्रि के पहरेदार तथा द्वारपालों के कक्ष हैं। प्राचीरों के अंदर खाद्य सामग्री, हथियार, बारूद, प्रक्षेपास्त्र यानी जो फेंक कर चलाए जाते हैं तथा घेरेबंदी में काम आने वाली मशीनों के लिए के संग्रह के लिए भंडार कर बने हुए थे। तो ये यहाँ पे विशेषताएं बताई हैं कि यहाँ पर जो दुर्ग संरचना जो थी दिल्ली की वो किस प्रकार की है, वो इसने अपने वृत्तांत में इसका वर्णन किया है। अब देखिए इसने कुछ चीजें और भी बताई हैं वृत्तांत में। इसने कहा है कि बाजार जो है वो मात्र आर्थिक विनिमय के स्थान नहीं थे, बल्कि सामाजिक और आर्थिक गतिविधियों के केंद्र भी थे। अधिकांश बाजारों में एक मस्जिद और एक मंदिर होता था और उनमें से कम से कम कुछ तो मैं तो नर्तकी, संगीतकारों और गायकों के सार्वजनिक प्रदर्शन के लिए स्थान भी चिन्हित थे। ये इसके वृत्तांत में सारी चीजें लिखी हैं। तो यहाँ पर अब आप लोग क्या करेंगे, सत्रह का पांचवा सब पॉइंट नोट डाउन करेंगे। इसमें लिखेंगे आप, अधिकांश बाजारों में एक मस्जिद तथा एक मंदिर होता था। आगे बढ़ते हैं। आगे बताया गया हालांकि इब्न बतूता की शहरों की समृद्धि का वर्णन करने में अधिक रुचि नहीं थी। इतिहासकारों ने उसके वृत्तांत का प्रयोग यह तर्क देने में किया है कि शहर अपनी संपत्ति का एक बड़ा भाग गांव से अधिशेष के अधिग्रहण से प्राप्त करते थे। अधिशेष का मतलब होते हैं, जानते होंगे आप, सरप्लस, यानी कि जो अतिरिक्त उत्पादन हो जाए उसको अधिशेष बोला जाता है। क्योंकि आप लोग जैसा कि आपने इतिहास में पढ़ा है, भारतीय शहर जो होते हैं वो पूरी तरह से गांव पर डिपेंड रहे हैं, यानी गांव के जो ग्रामीण इलाके के किसान हैं उन्होंने शहरों की आपूर्ति की है। तो इस वजह से इब्न बतूता ने जो है शहरों का वर्णन बहुत ज़्यादा नहीं किया है। उसने भारत के अन्य परिवेशों का, खास करके ग्रामीण परिवेश हुए, भारत के और भी जो क्षेत्र हैं उनका वर्णन ज़्यादा किया है। तो इतिहासकार कई बार ये कहते हैं इसके जो वर्णन के आधार पर, क्योंकि इसके वर्णनों में शहरों की समृद्धि का बहुत ज़्यादा महत्व नहीं दिया गया, बहुत ज़्यादा वर्णन नहीं किया गया है, तो इतिहासकार इस आधार पर एक अपनी राय विकसित करते हैं और ये तर्क देते हैं कि शहर अपनी संपत्ति का एक बड़ा भाग गांव से अधिशेष के अधिग्रहण से प्राप्त करते थे। तो ये इतिहासकारों का ऐसा मानना है, कंफर्मेशन नहीं है। आगे कुछ चीजें और भी बताई गई हैं। बताया गया कि इब्न बतूता ने पाया कि भारतीय कृषि के इतना अधिक उत्पादनकारी होने का कारण क्या है, मिट्टी का उपजाऊपन था, जो किसानों के लिए वर्ष में दो फसलें उगाना संभव करता था। यानी जब ये आया था भारत में तो ये इसने देखा कि भारतीय जो मिट्टी है वो काफ़ी उपजाऊ है, तो इस वजह से यहाँ के किसान साल में दो फसलें उगा लेते हैं।
भारतीय माल की मध्य तथा दक्षिण पूर्व एशिया दोनों में बहुत मांग थी, जिससे शिल्पकारों और व्यापारियों को भी भारी मुनाफा होता था। भारतीय कपड़ों, विशेष रूप से सूती कपड़ा, महीन मलमल, रेशम, जरी तथा साटन की अत्यधिक मांग थी। देखिए, साटन एक कपड़ा होता है। इब्न बतूता हमें बताता है कि महीन मलमल की कई किस्में इतनी महँगी, अधिक महँगी थी कि उन्हें अमीर वर्ग के और बहुत धनाढ्य लोग ही पहन सकते थे। तो यहाँ पर अब आप लोग सत्रह का छठवां सब पॉइंट यहाँ पर नोट डाउन करेंगे। इसमें आप लिखेंगे, इसमें आप लिखेंगे, इब्न बतूता बताता है कि भारत में मलमल का कपड़ा महँगा था और और उसे और उन्हें ऐसे लिख लेना, इब्न बतूता बताता है कि भारत में मलमल का कपड़ा महँगा था और उसे अमीर वर्ग के तथा बहुत धनाढ्य लोग ही पहन सकते थे। ये सत्रह का छठवां सब पॉइंट है। अब देखिए बाजार में संगीत, यानी इसने बाजार में एक दुकान है, उस दुकान का यहाँ पे वर्णन किया है। यह इब्न बतूता द्वारा दौलताबाद के विवरण से एक अंश दिया जा रहा है। दौलताबाद में पुरुष और महिला गायकों के लिए एक बाजार है, जिसे ताराबाद कहते हैं। यह सबसे विशाल और सुंदर बाजारों में से एक है। यहाँ बहुत सी दुकानें हैं और प्रत्येक दुकान में एक ऐसा दरवाजा है जो मालिक के दर, आवास में खुलता है। दुकानों को कालीनों से सजाया गया है और दुकान के मध्य में झूला है जिस पर गायिका बैठती है और वह सभी प्रकार की भव्य वस्तुओं से सजी होती है। उसकी सेविकाएँ उसे झूला झुलाती हैं। बाजार के मध्य में एक विशाल गुंबद खड़ा है जिसमें कालीन बिछाए गए हैं और सजाया गया है। इसमें प्रत्येक गुरुवार सुबह की इबादत के बाद संगीतकारों के प्रमुख अपने सेवकों और दासों के साथ स्थान ग्रहण करते हैं। गायिकाएँ एक के बाद एक झुंडों में उनके समक्ष आकर सूर्यास्त का गीत गाती हैं और नाचती हैं, जिसके पश्चात वे चले जाते हैं। इसी में अब देखिए आप लोग, आपने छठवां सब पॉइंट लिख लिया है, सत्रह का सातवां सब पॉइंट और नोट डाउन करना। इसमें आप लिखेंगे, इब्न बतूता ने बताया कि दौलताबाद में पुरुष और महिला गायकों के लिए एक बाजार है जिसे ताराबाद कहते हैं। ये सत्रह का सातवां सब पॉइंट है।
अब आपकी अगली सब हेडिंग पड़ेगी, संचार की एक अनूठी प्रणाली। और देखिए, ये सब हेडिंग जो है, इब्न बतूता की भारत को जानने की उत्कंठा है, उसी के अंदर चल रही है। तो आपने डाल ली होगी संचार की एक अनूठी प्रणाली। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि चौदहवीं सदी तक आपका पूरा भारतीय उपमहाद्वीप जो है, वैश्विक संचार प्रणाली का हिस्सा बन चुका था। तो इसके दो कारण थे। पहला कारण ये था कि उस समय हमारा जो व्यापार है, वो इतना ज़्यादा समृद्ध था तो समृद्ध व्यापार की वजह से हम लोग वैश्विक संचार प्रणाली से जुड़ पाए। दूसरा कारण जो था, प्रशासनिक कारण था, यानी जो हमारे शासक थे, उन शासकों ने सुदूर क्षेत्रों पर अपना नियंत्रण स्थापित करने की वजह से भी संचार प्रणाली पर बहुत ज़्यादा फोकस दिया है। तो यही कारण है कि हमें इस काल में एक मज़बूत संचार प्रणाली देखने को मिलती है, एक स्ट्रॉन्ग संचार प्रणाली देखने को मिलती है। तो यहाँ बताया गया है कि व्यापारियों को प्रोत्साहित करने के लिए राज्य विशेष उपाय करता था। सभी व्यापारिक मार्गों पर सराय और विश्रामगृह स्थापित किए गए थे। इब्न बतूता डाक प्रणाली की कार्यकुशलता देखकर चकित हुआ। डाक प्रणाली इतनी कुशल थी, जहाँ सिंध से दिल्ली की यात्रा में पचास दिन लगते थे, वहीं गुप्तचरों की खबरें सुल्तान तक इस डाक व्यवस्था के माध्यम से पाँच दिनों में पहुँच जाती थी। यानी कहने का मतलब यह है कि एक नॉर्मल यात्रा करने में सिंध से दिल्ली तक की नॉर्मल यात्रा करने में पचास दिन लग रहे हैं। वहीं अगर आपको कोई मैसेज भेजना है सिंध से दिल्ली तो उसमें मात्र पाँच दिन लग रहे हैं। ये इस समय की सबसे बड़ी उपलब्धि थी, जो कि इतनी तीव्र डाक व्यवस्था स्थापित हो पाई। इसके बारे में इब्न बतूता ने अपने वृत्तांत में लिखा है। तो यहाँ पर अब आप लोग अठारहवां पॉइंट यहाँ पे नोट डाउन करेंगे। इसमें आप लिखेंगे, इब्न बतूता डाक प्रणाली की कार्यकुशलता देखकर चकित हुआ। इसी में विराम लगा के आगे लिखेंगे, उसने भारत में, उसके अनुसार भारत में दो प्रकार की डाक व्यवस्था थी। उसके अनुसार भारत में दो प्रकार की डाक व्यवस्था थी। दो प्रकार की कौन कौन सी थी वो भी हम देखेंगे। इसमें पहली थी अश्व डाक व्यवस्था, जो कि घोड़ों के द्वारा संचालित होती थी, जिसे उलूक कहा जाता है। इसमें हर चार मील की दूरी पर स्थापित राजकीय घोड़ों द्वारा ही चला, चालित होती थी। यानी कहने का मतलब यह था कि हर चार मील मील की दूरी पर एक चौकी बनाई दी गई थी। ऐसे करके हर चार मील की दूरी पर एक चौकी बनी हुई थी, जहाँ पर अश्वारो अश्वारोही खड़े रहते थे। यानी यहाँ पर जैसे डाक जहाँ से आई, चलना स्टार्ट हुई तो यहाँ पर जो घोड़े पे सवार व्यक्ति है वो यहाँ तक गया, अगली चौकी तक। इसने जो डाक है, अगली चौकी पर जो घुड़सवार खड़ा है, उसको पकड़ाई, फिर सेम वो भी ऐसे ही आगे बढ़ गया। तो ऐसे करके ये वाली व्यवस्था संचालित होती थी। तो यहाँ पर आप अठारह का पहला सा पॉइंट लिखेंगे, अश्व डाक व्यवस्था, डैश लगा के इस, इसमें लिखेंगे, इसे उलुक उलूक कहा जाता था, उलूक कहा जाता था।
विराम, यह हर चार मील की दूरी पर स्थापित, यह हर चार मील की दूरी पर स्थापित राजकीय घोड़ों द्वारा चालित होती थी, राजकीय घोड़ों द्वारा चालित होती थी। अब अगली है आपकी इसमें पैदल डाक व्यवस्था। अब देखिए पैदल डाक व्यवस्था में प्रति तीन मील यानी प्रति मील तीन अवस्थान होते हैं जिन्हें दावा कहा जाता है, और यह एक मील का एक तिहाई होता है, यानी हम ये आपका एक मील मान लेते हैं, एक मील है, इसमें तीन अवस्थान बनाएँगे। एक पहला ये बनाया गया है फर्स्ट, ठीक है, सेकंड ये बनाया गया है, थर्ड ये बनाया गया। अवस्थान का मतलब स्टॉपेज। और यहाँ पर जो डाक ले जाने वाला व्यक्ति था वो क्या करता था, उसके हाथ में एक छड़ी होती थी, एक हाथ में छड़ी उसको पकड़ा, पकड़ा दी गई थी और एक हाथ में डाक, डाक रहती थी। जिसकी छड़ी थी, इस छड़ी पर घंटी बंधी हुई थी। तो जब भी ये व्यक्ति जो डाक डाक वाहक है, ये जब भी डाक लेके जाता था तो साथ में अपने साथ ये छड़ी भी ले लेता था जिस पर ये घंटी बनी रहती थी। तो जब ये भागता था, इसके भागने से जो छड़ी है उस पर लगी घंटी बजती थी। तो ऐसे करके जो अगली वाली चौकी है, स्टॉपेज है, यहाँ पर खड़े डाक सवार को उसकी आवाज़ सुनाई दे जाती थी और वो अलर्ट हो जाता था। जैसे ही ये यहाँ पहुंचेगा तो वो क्या करेगा, वो इसके हाथ से डाक लेगा और वो भी सेम प्रोसेस यही अपनाएगा। उसके हाथ में भी छड़ी होगी जिसमें घंटी बंधी होगी और वो भी तीव्र गति से भागेगा और जैसे ही उसकी आवाज़ ये वाला सुनेगा ये भी अलर्ट हो जाएगा और ये इसके हाथ से डाक लेगा और ये भी सेम प्रक्रिया वही अपनाएगा। तो ये थी इनकी पैदल डाक व्यवस्था। तो इब्न बतूता ने ऐसा लिखा है कि पैदल डाक व्यवस्था जो है वो अश्व डाक व्यवस्था से काफ़ी फास्ट है। यहाँ पे लिखा है यह पैदल डाक व्यवस्था अश्व डाक व्यवस्था से अधिक तीव्र होती है और इसका प्रयोग अक्सर खुरासान के फलों के परिवहन के लिए होता है जिन्हें भारत में बहुत पसंद किया जाता है। ये इब्न बतूता ने इसके बारे में वृत्तांत लिखा है। तो यहाँ पर सेकंड सब, सब पॉइंट पे हेडिंग डाल के लिखेंगे पैदल डाक व्यवस्था। इसी में आप लिखेंगे इस व्यवस्था में प्रत्येक प्रति तीन मील पर प्रति मील, इस व्यवस्था में प्रति मील तीन अवस्थान होते थे जिन्हें दावा कहा जाता था। इस व्यवस्था में प्रति मील पर प्रति मील तीन अवस्थान होते थे जिन्हें दावा कहा जाता था या है, ठीक है, जिन्हें दावा कहा जाता है। विराम। इसी में आगे, इसमें संदेश वाहक, इसमें संदेश वाहक हाथ में छड़ के साथ हाथ में छड़ लिए, इसमें संदेश वाहक हाथ में छड़ लिए, छड़ का मतलब रॉड, ठीक है, हाथ में छड़ लिए, इसमें संदेश वाहक एक हाथ में छड़ लिए तथा दूसरे में डाक सहित दौड़ लगाता है और उसकी छड़ में घंटियाँ बंधी होती थीं। विराम। और उसकी छड़ में घंटियाँ बंधी होती थीं। इसमें आगे लिखेंगे, हर मील पर, सॉरी हर मील नहीं, हर दावे पर, हर अवस्थान पर, सॉरी दावा भी नहीं, हर अवस्थान पर संदेशवाहक घंटियों की आवाज़ सुनकर तैयार हो जाता था। विराम। ठीक है? इसी में ही सेकंड में ही सेकंड वाला जो है आपकी पैदल डाक व्यवस्था, इसमें लिख लेना, इब्न बतूता के अनुसार पैदल डाक व्यवस्था अश्व डाक व्यवस्था से अधिक तीव्र थी। इसी में ही सेकंड सब पॉइंट में ही आप इसका एक और सब पॉइंट बना देना। इब्न बतूता के अनुसार पैदल डाक व्यवस्था अश्व डाक व्यवस्था से अधिक तीव्र थी, जिसका प्रयोग अक्सर खुरासान के फलों के परिवहन के लिए होता था। इसका प्रयोग अक्सर खुरासान के फलों के परिवहन के लिए होता था। तो यहाँ तक आपने इसके बारे में देख लिया है। अब देखिए वर्नियर ने लिखा है, लेकिन वर्नियर से पहले एक यात्री का वर्णन और किया गया है, इसके बारे में भी हम देखेंगे। अब्दुल रज्जाक, तो ये भी चौदहवीं सदी में आने वाला व्यक्ति है और ये पंद्रहवीं सदी में आया है। तो अब्दुल रज्जाक जो है समरकंद से आया था। तो 1440 के दशक में लिखा गया अब्दुल रज्जाक का यात्रा वृत्तांत संवेगों और अवबोधनों का एक चित्रण, रोचक चित्रण मिश्रण है। एक और केरल में कालीकट यानी आधुनिक कोझिकोड बंदरगाह पर उसने जो देखा उसे प्रशंसनीय नहीं माना। यहाँ ऐसे लोग बसे हुए थे जिनकी कल्पना मैंने कभी नहीं की थी। इन लोगों को उसने एक विचित्र देश बताया। कालांतर में अपनी भारत की यात्रा के दौरान वह मंगलौर आया और पश्चिमी घाट को पार किया। यहाँ पर उसने एक भव्य मंदिर देखा और मंदिर के बारे में इसने अपना वर्णन दिया है। तो यहाँ पर अब आप लोग क्या करेंगे, यहाँ पर आप नोट लगा देंगे। इसमें आप देखेंगे 1440 के दशक में भारत आए, 1440 के दशक में समरकंद से भारत आए अब्दुल रज्जाक ने केरल में कालीकट बंदरगाह को देखा और यहाँ पर रहने वाले लोगों को उसने एक विचित्र देश बताया।
इसी में नोट का सब पॉइंट, कालांतर में अपनी भारत यात्रा के दौरान वह मंगलौर आया और पश्चिमी घाट को उसने पार किया। बस इतना ही अब्दुल रज्जाक के बारे में, और कुछ नहीं लिखना है हमें। आपकी अगली हेडिंग है बर्नियर तथा अपविकसित पूर्व। देखिए, बर्नियर के वृत्तांतों के बारे में हम लोग स्टार्टिंग में जान चुके हैं। हमने यह पढ़ा था कि बर्नियर ने जो भी भारत के बारे में वृत्तांत में लिखा है, उन वृत्तांतों में भारत की तुलना यूरोप से या फिर फ्रांस से की गई है। लेकिन इन वृत्तांतों में बर्नियर ने भारत को यूरोप की तुलना में निम्नतर दिखाया है, ये इसकी खास बात है। तो वही सब चीज़ यहाँ बताई गई है। देखिए, बर्नियर ने भारत में जो कुछ भी देखा वह इसकी सामान्य रूप से यूरोप और विशेष रूप से फ्रांस में व्याप्त स्थितियों से तुलना और भिन्नता को उजागर करने के प्रति अधिक चिंतित था। उसका विचार नीति निर्माताओं तथा बुद्धिजीवी वर्ग को प्रभावित करने का था। यानी उसने जो कुछ भी इसके बारे में लिखा है वो इस तरह से लिखा गया है कि वहां का जो बुद्धिजीवी वर्ग है वो भी इस पर विचार करे, वो भी इसके बारे में इस चीजों को समझे। बर्नियर के ग्रंथ travels in the Mughal empire अपने गहन प्रेक्षण, प्रेक्षण का मतलब होता है ऑब्जर्वेशन, आलोचनात्मक अंतर्दृष्टि तथा गहन चिंतन के लिए उल्लेखनीय है। उसके वृत्तांत में की गई चर्चाओं में मुगलों के इतिहास को एक प्रकार के वैश्विक ढांचे में स्थापित करने का प्रयास किया गया है। वह निरंतर मुगलकालीन भारत की तुलना तत्कालीन यूरोप से करता रहा, सामान्यतया यूरोप की श्रेष्ठता को रेखांकित करते हुए। यानी उसने मुगलकालीन जो साम्राज्य है उसकी तुलना यूरोप में जो साम्राज्य थे उन साम्राज्यों से की है, लेकिन उसने हर जगह यूरोप को श्रेष्ठ दिखाया है। उसने जो भिन्नताएं महसूस की उन्हें भी पदानुक्रम के अनुसार क्रमबद्ध किया, जिससे भारत पश्चिमी दुनिया को निम्न कोटि का प्रतीत हो। यानी उसने अपना वृत्तांत कुछ इस तरह से लिखा है कि अगर पश्चिम का पाठक उसे पढ़ेगा तो उसकी नज़र में भारत जो है निम्न कोटि का उसे लगेगा। तो ये सब चीज़ें इसके बारे में, इसके वृत्तांत के बारे में बताई गई हैं। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हमारा उन्नीसवां पॉइंट अब आपका आएगा। इसमें आप लिखेंगे बर्नियर के ग्रंथ travels in the Mughal empire अपने गहन प्रेक्षण, आलोचनात्मक अंतर्दृष्टि तथा गहन चिंतन के लिए उल्लेखनीय है। इसी में सब पॉइंट, बर्नियर निरंतर मुगलकालीन भारत की तुलना तत्कालीन यूरोप से करता रहा, सामान्यतया यूरोप की श्रेष्ठता को रेखांकित करते हुए। इसी में आप सेकंड सब पॉइंट यहां पे नोट डाउन करेंगे, उसने जो भिन्नताएं महसूस की उन्हें भी पदानुक्रम के अनुसार क्रमबद्ध किया, जिससे भारत पश्चिमी दुनिया को निम्न कोटि का प्रतीत हो।
तो ये इसके वृत्तांतों की खास बात है। तो देखिए, किसी ऐसे व्यक्ति का जब माइंडसेट ही बनाया भारत के बारे में निगेटिव तो उससे पॉजिटिव की उम्मीद करना व्यर्थ है। यानी जो कुछ भी उसने देखा है, हर जगह उसने निगेटिविटी ही देखी है। तो वो सब बातें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, उसने किन किन चीज़ों पर आलोचना की है भारत की तो वो चीज़ें भी हम यहाँ पर देखेंगे। अब देखिए, व्यापक गरीबी का एक प्रमाण और मिलता है। इसी समय में एक और डच यात्री भारत की यात्रा पर आया है। इसने भी बर्नियर जैसा हाल अपनी आँखों से देखा है व्यापक गरीबी के बारे में। पेलसर्ट नामक एक डच यात्री ने सत्रहवीं शताब्दी के आरंभिक दशकों में उपमहाद्वीप की यात्रा की थी और बर्नियर की तरह वह भी लोगों में व्यापक गरीबी देखकर अचंभित था। पेलसर्ट कहता है, कृषकों को इतना अधिक निचोड़ा जाता है कि पेट भरने के लिए उनके पास सूखी रोटी भी मुश्किल से बचती है। यानी आप लोग जैसा कि जानते हैं कि जो टैक्स सिस्टम था, यानी आपके मध्यकालीन भारत में जो टैक्स सिस्टम रहा है, जमींदारी व्यवस्था रही है और जो शासक रहे हैं, वो शासक कृषकों के प्रति या गरीबों के प्रति संवेदनशील नहीं थे, बल्कि काफ़ी ज़्यादा संवेदनहीन थे। उन्हें केवल और केवल लगान से या कर से मतलब था। उन्हें कृषकों की दशा से, कृषकों के पास खाने के लिए बचेगा या नहीं बचेगा, इससे उन्हें कोई मतलब नहीं था। यही कारण है कि हमारे यहाँ अतीत से ही कृषि की दुर्दशा होने का जो कारण था, वो सबसे बड़ा रवैया इन शासकों का था, जिसकी वजह से कृषकों की दुर्दशा होती गई और जैसे ही अंग्रेज़ आए हैं तो अंग्रेज़ों के बाद तो और ज़्यादा बुरी हालत होती चली गई है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग नोट करके कुछ चीज़ें नोट डाउन करेंगे। अब आप लोग नोट लगा दीजिए, इसमें आप लिखेंगे, पेलसर्ट नामक एक डच यात्री ने सत्रहवीं शताब्दी के आरंभिक दशकों में उपमहाद्वीप की यात्रा की थी। इसी में आगे बर्नियर की तरह ही वह भी लोगों में व्यापक गरीबी देखकर अचंभित था। यह आपका नोट हो गया। अब देखिए भूस्वामित्व का प्रश्न। बर्नियर को सबसे ज़्यादा जो खराब व्यवस्था लगी, वो लगी यहाँ की भूस्वामित्व व्यवस्था। क्योंकि यहाँ पर क्या था सिस्टम, यहाँ पर जो भी राज्य का भूमि क्षेत्र था, वो सभी राजा के अधीन था। यानी राजा अपने अनुसार उसे अपने जो भी कर्मचारी थे, उनको वितरित करता था या आवंटित करता था। तो बर्नियर के अनुसार भारत में निजी भूस्वामित्व का अभाव था। उसका निजी स्वामित्व के गुणों में दृढ़ विश्वास था। उसने भूमि पर राजकीय स्वामित्व को तथा राज्य और उनके निवासियों दोनों के लिए हानिकारक माना। यानी जैसा कि आप लोग जानते हैं, जितना भी राज्य क्षेत्र होता था, वो सभी शासक के अधीन आता था और शासक अपनी मर्ज़ी से उसका बंटवारा करता था। तो वही सब चीज़ों की इसने निंदा की है। उसे यह लगा कि मुगल साम्राज्य में सम्राट सारी भूमि का स्वामी था, जो इसे अपने अमीरों के बीच बांटता। अमीर से अभिप्राय जो इनके कर्मचारी थे, अमीर, उनके बीच ये बांटता था। तो इससे अर्थव्यवस्था और समाज के लिए अनर्थकारी परिणाम होते थे। इस प्रकार का अवबोधन बर्नियर तक ही सीमित नहीं था, बल्कि सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के अधिकांश यात्रियों के वृत्तांतों में ये बातें बताई गई हैं कि जो भी यहाँ पर भूमि थी, उस भूमि पर किसी व्यक्ति का अधिकार ना होकर जो वहाँ का शासक है, वहाँ का जो राजा है, उसका अधिकार होता था।
राजकीय भूस्वामित्व के कारण बर्नियर तर्क देता है कि भूधारक अपने बच्चों को भूमि नहीं दे सकते थे, क्योंकि भूधारक अपने बच्चों को भूमि कब देते? जब उनके हाथ में होती। अब चूँकि पूरी भूमि जो है शासक की है, राजा की है, अब राजा कब उन्हें उनकी भूमि से वंचित कर दे, इसका भी कोई अंदाज़ा नहीं है। तो ऐसे में जो पैतृक संपत्ति वाली अवधारणा थी, वो भी यहाँ पूरी तरह से गायब थी। इसलिए वे उत्पादन के स्तर को बनाए रखने और उसमें बढ़ोतरी के लिए दूरगामी निवेश के लिए प्रति उदासीन थे। देखिए, इन्वेस्टमेंट आप कब करेंगे? इन्वेस्टमेंट आप तब करेंगे जब आपकी निजी प्रॉपर्टी हो। अब आपको पता है भाई, सरकार ने ही हमें ज़मीन दी है, सरकार जब चाहे हमसे वापस भी ले सकती है, जैसे ही राजा का शासक, क्योंकि आज की तरह लोकतंत्र तो था नहीं वहाँ पे, ना तो संविधान था जो चीज़ें नियमों से तय होंगी। जैसे ही शासक का शासन परिवर्तित हुआ, राजा चेंज हुआ, तब से नियम बदल गए, तो लोगों को भय बना रहता था। तो इसी वजह से लोग जो थे, ज़मीन वगैरह में जो भी उन्हें कृषि की भूमि मिलती थी, उसमें इन्वेस्टमेंट या उसमें सुधार करने का प्रयास नहीं करते थे। इस प्रकार निजी भूस्वामित्व के अभाव ने बेहतर भूधारकों के वर्ग के उदय को रोका। यानी यही कारण है कि यहाँ पर बेहतर जो भूधारक है, उस वर्ग का उदय यहाँ पर नहीं हो पाया। लोगों को ज़मीन मिली थी, उसमें जैसे तैसे गुजर बसर कर रहे थे लोग। तो वो सब चीज़ें यहाँ पर बर्नियर ने अपने वृत्तांत में लिखी हैं। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे अब हम, इसमें अब आपका उन्नीसवां हो गया, बीसवां पॉइंट अब आपका आएगा। इसमें आप लिखेंगे, बर्नियर के अनुसार भारत में निजी भूस्वामित्व का अभाव था। इसी में आगे उसने भूमि पर राज्य की स्वामित्व को राज्य तथा उसके निवासियों दोनों के लिए हानिकारक माना। यह बीसवां पॉइंट है। अब देखिए, सब चीजें वही बताई हैं इसने अपने वृत्तांत में। यहाँ बर्नियर द्वारा ग्रामीण अंचल में कृषकों के विषय में दिए गए विवरण से एक उद्धरण दिया जा रहा है। हिंदुस्तान के साम्राज्य के विशाल ग्रामीण अंचलों में से कई केवल रेतीली भूमियों या बंजर पर्वत ही हैं। यहाँ की खेती अच्छी नहीं है और इन इलाकों की आबादी भी कम है। यहाँ तक कि कृषि योग्य भूमि का एक बड़ा हिस्सा भी श्रमिकों के अभाव में कृषि विहीन रह जाता है। इनमें से कई श्रमिक गवर्नरों द्वारा किए गए बुरे व्यवहार के फलस्वरूप मर जाते हैं, क्योंकि शोषण इतना ज़्यादा था कि जो भी शासक या सेनापति या जो भी जमींदार होते थे वो कृषकों का इतना शोषण करते थे, कई बार यहाँ तक कि कृषकों की मृत्यु भी हो जाती थी। गरीब लोग जब भी अपने लोभी स्वामियों की मांगों को पूरा करने में असमर्थ हो जाते थे तो ऐसे में उन्हें उनके साधनों से वंचित कर दिया जाता था और कई बार तो उनके बच्चों को पकड़कर दास बना लिया जाता था। ये भी इसने यहाँ वर्णन किया है। इस अत्यंत निरंकुशता से हताश हो किसान गाँव छोड़कर चले जाते हैं। तो कितना दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति का वर्णन इसने किया है, इसे आप समझ सकते हैं यहाँ पर।
तो यहाँ पर आपने ये सब चीज़ें देख ली हैं, इसके वृत्तांत का ही वर्णन है। अब देखिए कुछ चीज़ें और भी बताई हैं। यहाँ पर यह भी बताया है कि यहाँ पर देखिए इसने यहाँ पर जो वर्ग यानी आर्थिक आधार पर जो वर्गों को यहाँ पे काउंट किया है, इसने दो ही वर्ग माने हैं। एक तो यहाँ पर अमीर वर्ग है, अमीर से अभिप्राय जो है धन धन संपत्ति से समृद्ध वर्ग है, और एक इसने गरीब वर्ग माना है। बर्नियर के अनुसार यहाँ पे मिडिल क्लास की जो अवधारणा है वो तो है ही नहीं। जैसे आज के समय में आप मिडिल क्लास देखते हैं तो मिडिल क्लास जैसी चीज उस समय के समाज में थी नहीं, या तो गरीब थे लोग या तो अमीर थे, ये दो ही वर्ग इसने यहाँ पर देखे हैं। तो यहाँ पर वही बोला है, गरीबों में सबसे गरीब तथा अमीरों में सबसे अमीर व्यक्ति के बीच नाम मात्र को भी कोई सामाजिक समूह या वर्ग नहीं था। बर्नियर बहुत विश्वास से कहता है कि भारत में मध्य की स्थिति के लोग नहीं हैं। ये बात इसने बर्नियर ने अपने वृत्तांत में बोली है। तो यहाँ पर अब आप लोग लिखेंगे इसमें इक्कीसवां पॉइंट, बर्नियर बहुत विश्वास से कहता है भारत में मध्य की स्थिति के लोग नहीं हैं। विराम। गरीबों में सबसे गरीब तथा अमीरों में सबसे अमीर व्यक्ति के बीच नाम मात्र को भी कोई सामाजिक समूह या वर्ग नहीं था। यानी ये केवल दो ही वर्ग हैं, एक तो अमीर वर्ग है और एक गरीब वर्ग है, मध्य वर्ग तो है ही नहीं इसमें। इस बात को भी इसने उजागर किया है। आगे भी इसने लिखा है, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा छूट गया, बोला है बर्नियर भारतीय समाज को दरिद्र लोगों के समरूप जनसमूह से बना वर्णित करता है, जो एक बहुत अमीर और शक्तिशाली शासक वर्ग जो अल्पसंख्यक होते हैं के द्वारा अधीन बनाया। यानी यहाँ पर कहने का मतलब ये था कि चंद अल्पसंख्यक अमीर वर्गों ने यहाँ के बहुसंख्यक गरीब वर्गों पर अपना नियंत्रण स्थापित कर रखा था। अब देखिए बर्नियर जो है, बर्नियर चूँकि बर्नियर आया तो मुगल साम्राज्य में किसी पद की लालसा को लेकर है, लेकिन यहाँ पर इसका जो वृत्तांत इसने लिखा है काफी निगेटिव लिखा है। बर्नियर ने मुगल साम्राज्य को इस रूप में देखा, इसका राजा भिखारियों और क्रूर लोगों का राजा था। यानी कहने का मतलब ये था कि बर्नियर ने यह कहा कि यहाँ का जो राजा है मुगलों का वो भिखारियों, क्योंकि यहाँ की जनता की दशा इतनी ज्यादा खराब है, तो भिखारियों क्रूर लोगों का राजा था। इसके शहर और नगर विनष्ट और खराब हवा से दूषित थे और इसके खेत झाड़ीदार तथा घातक दलदल से भरे हुए थे। इसका मात्र एक ही कारण था, राजकीय भूस्वामित्व। इस तरह का विवरण इसने लिखा है। यानी बर्नियर जो है सारी समस्याओं की एक ही जड़ मानता है, राजकीय भूस्वामित्व, क्योंकि बर्नियर जो है, बर्नियर निजी भूस्वामित्व की वकालत करता है और यहाँ पर व्यवस्था है राजकीय भूस्वामित्व। तो इसकी आलोचना में जितनी भी कमियाँ हैं वो सब कमियों का जिम्मेदार इस राजकीय भूस्वामित्व व्यवस्था को ही ठहराता है। आश्चर्य की बात यह है कि एक भी सरकारी मुगल दस्तावेज यह इंगित नहीं करता है कि राज्य ही भूमि का एकमात्र स्वामी था। उदाहरण के लिए सोलहवीं शताब्दी में अकबर के काल का सरकारी इतिहासकार है अबुल फजल, ये भूमि राजस्व को राजस्व का पारिश्रमिक बताता है। यानी कहने का मतलब क्या है कि अकबर के काल का एक इतिहासकार है, इसने भी ये कहा है जो भूमि राजस्व है वो राजत्व का पारिश्रमिक है। यानी कि राजा जो अपनी प्रजा को प्रोटेक्शन दे रहा है उसके बदले में राजा का ये हक बनता है कि वो अपनी प्रजा से कर वसूले।
यानी कि ये बताता है राजा द्वारा अपनी प्रजा को सुरक्षा प्रदान करने के बदले की गई मांग प्रतीत होती है, न कि अपने भूस्वामित्व वाली भूमि पर लगान। इस तरह की बात यहाँ पर बोली गई है। तो यहाँ पर अब आप लोग क्या करेंगे, इसे नोट करके यहाँ पर लिख लेंगे। इसमें आप लिखेंगे, सोलहवीं शताब्दी में अकबर के काल का सरकारी इतिहासकार अबुल फजल भूमि स्वामित्व को राजत्व का पारिश्रमिक बताता है। यानी ये लगान मानते ही नहीं है, इसको पारिश्रमिक मानते हैं, क्योंकि राजा जो अपनी प्रजा को प्रोटेक्शन दे रहा है तो उसके बदले में राजा को पारिश्रमिक मिलना चाहिए, वेतन मिलना चाहिए। यानी ये लगान को एक वेतन के रूप में देखते हैं। तो ऐसी बात इनके इतिहासकार ने, सरकारी इतिहासकार ने ये बात लिखी है। तो आपने नोट करके ये लिख लिया होगा। बर्नियर के विवरणों ने अठारहवीं शताब्दी से पश्चिमी विचार को प्रभावित किया। उदाहरण के लिए बताया गया, फ्रांसीसी दार्शनिक मॉन्टेस्क्यू ने उसके वृत्तांत का प्रयोग प्राच्य निरंकुशवाद के सिद्धांत को विकसित करने में किया। प्राच्य का मतलब होता है प्राचीन, प्राच्य का मतलब यानी ओरिएंट, यानी जो पुरानी धारणा वाले हैं, परंपरावादी लोग हैं, उनके लिए प्राच्य शब्द इस्तेमाल होता है। इसके बारे में हम एनसीईआरटी में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जिसके अनुसार एशिया में शासक अपनी प्रजा के ऊपर निर्बाध प्रभुत्व का उपभोग करते थे, जिसे दासता और गरीबी की स्थितियों में रखा जाता था। तो यहाँ पर अब आप लोग क्या करेंगे, बाईसवां पॉइंट हमें नोट डाउन करेंगे। इसमें लिखेंगे, फ्रांसीसी दार्शनिक मॉन्टेस्क्यू ने बर्नियर के वृत्तांत का प्रयोग, मॉन्टेस्क्यू ने बर्नियर के वृत्तांत का प्रयोग प्राच्य निरंकुशवाद के सिद्धांत को विकसित करने में किया। इसी में सब पॉइंट, जिसके अनुसार एशिया ब्रैकेट में प्राच्य अथवा पूर्व में शासक अपनी प्रजा के ऊपर निर्बाध प्रभुत्व का उपभोग करते थे, जिसे दासता और गरीबी की स्थितियों में रखा जाता था। ये सिद्धांत इन्होंने दिया है इसके आधार पर बर्नियर के वृत्तांत का प्रयोग करके। अब देखिए, कार्ल मार्क्स ने भी 19वीं शताब्दी में कार्ल मार्क्स ने इस विचार को एशियाई उत्पादन शैली के सिद्धांत के रूप, रूप में और आगे बढ़ाया। उसने यह तर्क दिया कि भारत और अन्य एशियाई देशों में उपनिवेशवाद से पहले अधिशेष का अधिग्रहण राज्य द्वारा होता था। अधिशेष का मतलब है सरप्लस, यानी जो भी किसानों ने उत्पादन किया है और जो बचा हुआ उत्पादन है उसका अधिग्रहण कौन कर लेता था? राज्य कर लेता था, यानी वहां के शासक कर लेते थे। इससे एक ऐसे समाज का उद्भव हुआ जो बड़ी संख्या में स्वायत्त तथा आंतरिक रूप से समतावादी ग्रामीण समुदायों से बना था।
कहने का मतलब यह था कि इससे एक ऐसा समाज बना जहाँ पर एक स्वायत्त और समतावादी समाज से बना हुआ समाज के ऊपर एक यहाँ पर राजकीय नियंत्रण यहाँ पर स्थापित हो गया। इसका कहने का मतलब ये था, यानी ग्रामीण समुदायों पर राजकीय दरबार का नियंत्रण होता था और जब तक अधिशेष की आपूर्ति निर्विघ्न रूप से जारी रहती थी, इनकी स्वायत्तता का सम्मान किया जाता था। यानी कहने का मतलब ये है कि जो अधिशेष है, जो किसान है, अपना जो सरप्लस यानी अपना जो अतिरिक्त उत्पादन है, अगर राजा को स्वेच्छा से देते रहते थे, तब तक इनकी स्वायत्तता यानी इन्हें जो ज़मीन दी गई थी वो इन पर बनी रहती थी। और जैसे ही इन लोगों ने अपना जो अतिरिक्त जो है, यानी अपना अतिरिक्त जो भी उपज है वो राजा को देने से इनकार कर दिया, तो कहीं ना कहीं इनसे इनकी जो भूस्वामित्व है वो छीन लिया जाता था। और ऐसी प्रणाली जो है एक निष्क्रिय प्रणाली इसको मानी जाती थी। ये बात कार्ल मार्क्स ने लिखी है। तो यहाँ पर इसी में ही बाईस का सेकंड सब पॉइंट आप लिख लेना। उन्नीसवीं शताब्दी में कार्ल मार्क्स ने तर्क दिया या तर्क दिया कि भारत में उपनिवेशवाद से पहले अधिशेष का अधिग्रहण राज्य द्वारा होता था। अधिशेष का मतलब यह है कि जो शेष बचा हुआ है, जो अतिरिक्त बचा हुआ है। अब कुछ चीजें और भी हैं। सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में ग्रामीण समाज में चारित्रिक रूप से बड़े पैमाने पर सामाजिक और आर्थिक विभेद थे। एक और बड़े जमींदार थे जो भूमि पर उच्चाधिकारियों का उपभोग करते थे और दूसरी ओर अस्पृश्य भूमिहीन श्रमिक जिन्हें बलाहार कहा जाता था वो भी देखने को मिलते हैं। तो इसने ग्रामीण समाज का जो चित्रण है बर्नियर ने वो भी लिखा है। तो यहाँ पर अब आप लोग तेईसवां पॉइंट यहाँ पर लिख लेना। इसमें लिखेंगे सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में ग्रामीण समाज में एक और बड़े जमींदार थे जो भूमि पर उच्चाधिकारियों का उपभोग करते थे, जो भूमि पर उच्चाधिकारों का उपभोग करते थे और दूसरी ओर अस्पृश्य भूमिहीन श्रमिक जिन्हें बलाहार बोला है इसमें। अब आगे है एक अधिक जटिल सामाजिक सच्चाई, यानी इसने यहाँ पर जो भारत के समाज हैं, भारत के समाज में मौजूद जो वर्ग हैं, उन वर्गों पर भी प्रकाश डाला है। जैसे इसने शिल्पकारों के बारे में लिखा है। शिल्पकारों के पास अपने उत्पादों को बेहतर बनाने का कोई प्रोत्साहन नहीं था, यानी उन्हें किसी प्रकार का राजकीय संरक्षण नहीं दिया जाता था, क्योंकि मुनाफे का अधिग्रहण राज्य द्वारा कर लिया जाता था। ये बात बर्नियर बोल रहा है। बर्नियर का कहना यह है कि जो शिल्पकार उस समय के थे, उन शिल्पकारों को किसी प्रकार की राजकीय मदद नहीं दी जाती थी और जो कुछ भी वो मुनाफा कमाते थे उस पर भी टैक्स लगाकर राज्य उनसे उसका अधिग्रहण कर लेता था। तो ये बात बर्नियर ने यहाँ पर अपनी वृत्तांत में बताई है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, चौबीसवां पॉइंट यहाँ पे नोट डाउन करेंगे। इसमें आप लिखेंगे, बर्नियर कहता है कि शिल्पकारों के पास अपने उत्पादों को बेहतर बनाने का कोई प्रोत्साहन नहीं था, क्योंकि मुनाफे का अधिग्रहण राय द्वारा कर लिया जाता था।
इन सब के बावजूद भी बर्नियर ये मानता था कि पूरे विश्व से बड़ी मात्रा में बहुमूल्य धातुएँ भारत में आती थी, क्योंकि उत्पादों का सोने और चांदी के बदले निर्यात होता था। यानी इसका मानना यह था कि इन सब के बाद, यानी इतनी सब विषमताएँ इसने देखी, इन सब इतनी विषमताओं के बारे में इसने लिखा है, लेकिन फिर भी एक्सेप्ट करता है कि यहाँ से भारी मात्रा में व्यापार हो रहा है और व्यापार होने की वजह से भारी मात्रा में यहाँ पे सोने और चांदी जैसी जो बहुमूल्य धातु हैं वो वो भी भारत में आ रही हैं। ये बात भी इसने मानी है। तो यहाँ पर इसी में सब पॉइंट आप लिखेंगे। वह यह भी मानता है कि कि पूरे विश्व से बड़ी मात्रा में बहुमूल्य धातुएँ भारत में आती नहीं, क्योंकि उत्पादों का सोने और चांदी के बदले निर्यात निर्यात होता था। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे कुछ चीजें और बताई गई हैं। सत्रहवीं शताब्दी में जनसंख्या का लगभग पंद्रह प्रतिशत भाग नगरों में रहता था। यह औसतन उसी समय पश्चिमी यूरोप की नगरीय जनसंख्या के अनुपात से अधिक था। चूँकि अपने वृत्तांतों में बर्नियर ने बार बार भारत की आलोचना की है, भारत को निम्न दिखाया है, लेकिन रियलिटी ये है, जो आज के आंकड़े ये बताते हैं कि सत्रहवीं शताब्दी में जो हमारे भारत के नगर थे उनकी जनसंख्या जितनी थी वो जनसंख्या यूरोप के नगरों से ज़्यादा थी। इतने पर भी बर्नियर मुगलकालीन शहरों को शिविर नगर कहता है, जिससे आशय यानी जिससे उसका आशय उन नगरों से था जो अपने अस्तित्व और बने रहने के लिए राजकीय शिविर पर निर्भर थे। यानी कहने का मतलब ये है कि बर्नियर ने भारत के जो नगर हैं उनको शिविर नगर कहा है। शिविर का मतलब क्या है कि राजा के संरक्षण से पनपे नगर, उन्हें शिविर नगर कहा है। मान लीजिए किसी राजा ने अपनी राजधानी कहीं स्थानांतरित कर दी और वो नगर विकसित हो गया, तो ऐसे नगरों को उसने शिविर नगर बोला है जो कि राजकीय संरक्षण से पनपे थे। तो यहाँ पर वही सब चीजें बताई गई हैं। उसका विश्वास था कि ये दरबार, ये राजकीय दरबार के आगमन के साथ अस्तित्व में आते थे और इसके कहीं और चले जाने के बाद तेजी से पतनोन्मुख हो जाते थे। देखिए, जैसा कि आपने क्लास सिक्स, सेवन्थ, एट्थ में भारत का इतिहास पढ़ा है और आपने देखा है कि भारत में जो नगरों का उद्भव था वो केवल राजकीय दरबारों के आने जाने से नहीं हुआ है, बल्कि धार्मिक, सांस्कृतिक केंद्रों, व्यापार और वाणिज्यिक केंद्रों, बंदरगाह केंद्रों, इन सब के कारण भी हमारे यहाँ नगर विकसित हुए हैं। जबकि यहाँ पर इसने एक ही कारण माना है, राजकीय दरबार। यानी इसका मानना यह था कि जहाँ जहाँ पर राजा की राजधानी स्थापित हो जाती थी वहां पर नगरों का विकास हो जाता था, जो कि अवधारणा भारत के संदर्भ में पूरी तरह से गलत है। जैसा कि आप लोग तथ्यों को जानते हैं तो और समझ गए होंगे कि जिस तरह की बातें इसने लिखी हैं ये बातें गलत हैं, लेकिन हमें फिर भी लिखनी पड़ेंगी। तो यहाँ पर हम पच्चीसवां पॉइंट यहाँ पे नोट डाउन करेंगे। इसमें आप लिखेंगे बर्नियर मुगलकालीन शहरों को शिविर शिविर नगर कहता है, जिससे उसका आशय उन नगरों से था जो अपने अस्तित्व और बने रहने के लिए या फिर इसमें ऐसे लिख लेना, देखिए ये लाइन यहाँ से काट दो ये वाली, ठीक है। इसमें इतना लिख, इतना लिख लेना कि बर्नियर मुगलकालीन शहरों को शिविर नगर कहता है, विराम। उसका विश्वास था कि ये नगर ये नगर राजकीय दरबार के आगमन के साथ अस्तित्व में आए थे और इसके कहीं और चले जाने के बाद तेजी से पतनोन्मुख हो जाते थे। विराम। इसी तरह ये राजकीय प्रश्रय प्रश्रय पर आश्रित रहते थे। ये राजकीय प्रश्रय पर, प्रश्रय का मतलब संरक्षण पर आश्रित रहते थे। देखिए नोट्स में थोड़ी बहुत तो काटना भी पड़ता है कहीं कहीं पर, कोई लाइनें ज़्यादा एक्स्ट्रा लगती हैं और ऐसा लगता है कि उन लाइनों को लिखने से समय खराब होगा या फिर उन्हें लिखने की आवश्यकता नहीं है तो हटानी भी पड़ती है, तो इसमें तनाव लेने की आवश्यकता नहीं है। कुछ बच्चे तो कमेंट करने लगते हैं कि सर बहुत काटना पड़ता है, ऐसा कुछ नहीं है, एक आध जगह मिस्टेक होती है और हर जगह आपको यही देखने को मिलेगा, चाहे आप कोचिंग में भी पढ़ें तो भी वहाँ पर आपको एक आध जगह लाइनें काटते हुए देखने को मिल जाएंगी। तो आपने पच्चीसवां पॉइंट पूरा लिख लिया है। अब देखिए इस बात का खंडन हमारे यहाँ के इतिहासकारों ने साफ साफ किया है कि भूस्वामित्व के प्रश्न की तरह ही बर्नियर एक अति सरलीकृत चित्र प्रस्तुत कर रहा था। वास्तव में सभी प्रकार के नगर अस्तित्व में थे। उत्पादन केंद्र, व्यापारिक नगर, बंदरगाह नगर, धार्मिक केंद्र, तीर्थ स्थान, सब कुछ नगर हमारे यहाँ विद्यमान थे। केवल इसका एक चश्मा जो है, निगेटिव चश्मा चढ़ा हुआ है, इस वजह से ये हर चीज में निगेटिविटी देख रहा है। तो वो चीजों का खंडन भी यहाँ पर किया गया है। आगे बताया है कि व्यापारी अक्सर मजबूत सामुदायिक अथवा बंधुत्व के संबंधों से जुड़े होते थे और अपनी जाति तथा व्यवसायिक संस्थाओं के माध्यम से संगठित रहते थे। पश्चिमी भारत में ऐसे समूहों को महाजन कहा जाता था और उनके मुखिया को सेठ बोलते थे। तो ये भी यहां पर इसने मुगल काल में जो व्यापार था, व्यापारी थे, उनके बारे में यहां पर बताया है। आगे बोला है कि अहमदाबाद जैसे शहरी केंद्रों में सभी महाजनों का सामूहिक प्रतिनिधित्व व्यापारिक समुदाय के मुखिया द्वारा होता था, जिसे नगर सेठ कहा जाता था। तो यहां पर अब आप लोग क्या करेंगे, यहां पर छब्बीसवां पॉइंट यहां पे नोट डाउन करेंगे। इसमें लिखेंगे व्यापारी अक्सर मजबूत सामुदायिक अथवा बंधुत्व के संबंधों से जुड़े होते थे और अपनी जाति तथा व्यावसायिक संस्थाओं के माध्यम से संगठित रहते थे। इसी में सब पॉइंट, पश्चिमी भारत में ऐसे समूहों को महाजन कहा जाता था और उनके मुखिया को सेठ।
और उनके मुखिया को सेठ। इसी में सेकंड सब पॉइंट, अहमदाबाद जैसे शहरी केंद्रों में सभी महाजनों का सामूहिक प्रतिनिधित्व व्यापारिक समुदाय के मुखिया द्वारा होता था, जिसे नगर सेठ कहा जाता था। तो ये वृत्तांत किसमें चल रहा है? ये बर्नियर वाले में चल रहा है वृत्तांत। तो ये सब बातें किसने बताई हैं? बर्नियर ने बताई हैं। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ये सब बातें बर्नियर ने बताई हैं। इसके अलावा जो अन्य समूह थे उनमें कौन कौन शामिल था? अन्य शहरी नगरों में व्यावसायिक वर्गों में चिकित्सक होते थे, हकीम अथवा वैद्य, अध्यापक, पंडित या मुल्ला, अधिवक्ता वकील थे, चित्रकार, वास्तुविद, संगीतकार, सुलेखक, यानी जो फारसी वगैरह की जो पांडुलिपियां होती थी उनका सुलेखन करने वाले सुलेखक, ये सब सम्मिलित थे। तो सत्ताईसवां पॉइंट यहाँ पे लिखेंगे, इसमें लिख लेना आप, बर्नियर के अनुसार अन्य शहरी समूहों में व्यावसायिक वर्ग जैसे चिकित्सक, ब्रैकेट में हकीम अथवा वैद्य, अध्यापक, पंडित या मुल्ला, अधिवक्ता ब्रैकेट में वकील, चित्रकार, वास्तुविद, संगीतकार, सुलेखक आदि सम्मिलित थे। तो इनमें से कई लोग ऐसे भी थे जो राजकीय प्रश्रय पर, इन राजकीय संरक्षण पर आश्रित रहते थे, और कई लोग ऐसे थे जो कि आम लोगों के द्वारा, जो भी आम लोगों के द्वारा धन दिया जाता था उससे उन्हें अपनी सेवाएँ देते थे और अपना जीवन यापन करते थे। ये बात यहाँ पे बताई गई है। अब आपकी अगली हेडिंग है महिलाएँ, दासियाँ, सती तथा श्रमिक। देखिए, हम यहाँ पर जानने का प्रयास करेंगे कि आए हुए इन विदेशी यात्रियों ने भारत में महिलाओं के बारे में, यहाँ पर दास प्रथा के बारे में, यहाँ पर जो सती प्रथा उस समय प्रचलन में थी या फिर श्रमिक उस समय के जो हैं उनके बारे में क्या लिखा है, वो सब चीज़ें हम यहाँ पर जानने का प्रयास करेंगे। तो दासियों के बारे में देखेंगे। देखिए, यहाँ पर इब्न बतूता ने दासियों के बारे में कुछ लिखा है। ये बताता है कि सम्राट की आदत है कि हर बड़े या छोटे अमीर के साथ अपने दासों में से एक को रखने की, जो उसके अमीरों की मुखबिरी, मुखबिरी का मतलब है जासूसी, जासूसी करता है। वह महिला सफाई कर्मचारियों को भी नियुक्त करता है जो बिना बताए घर में दाखिल हो जाती हैं और दासियों के पास जो भी जानकारी होती है वे उन्हें दे देती हैं। अधिकांश दासियों को हमलों और अभियानों के दौरान बलपूर्वक प्राप्त किया जाता था। यानी जब भी राजा किसी नए राज्य पर आक्रमण करता था तो पराजित राज्य की जो भी स्त्रियाँ होती थी, पुरुष होते थे, उनको पकड़ पकड़कर बलात्पूर्वक उन्हें दास या दासी बना लिया जाता था। तो ये चीजें इब्न बतूता ने अपने वृत्तांत में बताई हैं। अगर हम दासों की स्थिति की बात करें तो दास प्रथा में उस समय के जो दास थे वो खुलेआम जैसे वस्तुएँ बिकती हैं उसी तरह से दासों की खरीद फरोख्त का वर्णन यहाँ पर मिलता है।
बाजारों में दास किसी भी अन्य वस्तु की तरह खुलेआम बेचे जाते थे और नियमित रूप से भेंट स्वरूप दिए जाते थे। यानी जैसे आजकल हम लोग गिफ्ट में किसी को कोई सामान देते हैं, उसी तरह से उस समय भेंट के रूप में दास देने का प्रचलन था। जब इब्न बतूता सिंध पहुँचा तो उसने सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के लिए भेंट स्वरूप घोड़े, ऊँट तथा दास खरीदे। इसी तरह से जब वह मुल्तान पहुँचा है तो वहाँ के गवर्नर के लिए उसने किशमिश के बादाम के साथ एक दास और घोड़ा भेंट के रूप में दिया। इसके अलावा इब्न बतूता ने यह भी बताया है कि मोहम्मद बिन तुगलक नसीरुद्दीन नामक धर्मोपदेशक के प्रवचन से इतना प्रसन्न हुआ है कि उसे एक लाख टके, यानी एक लाख टके मुद्रा और दो सौ दास उसे दिए हैं। तो उस समय दास प्रथा का धड़ल्ले से प्रचलन था। ये बात इब्न बतूता के वृत्तांत से हमें देखने को मिलती है। तो यहाँ पर अब आप लोग अट्ठाईसवां पॉइंट यहाँ पे नोट डाउन करेंगे। इसमें आप लिखेंगे, बाजारों में दास किसी भी अन्य वस्तु की तरह खुलेआम बेचे जाते थे और नियमित रूप से भेंट स्वरूप दिए जाते थे। इसी में पहला सब पॉइंट, जब इब्न बतूता सिंध पहुँचा तो उसने सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के लिए भेंट स्वरूप घोड़े, ऊँट तथा दास खरीदे। अब इसमें आपका सेकंड सब पॉइंट जो पड़ेगा वो ये वाला होगा, जो कि मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में है। इब्न बतूता बताता है कि मोहम्मद बिन तुगलक नसीर मोहम्मद बिन तुगलक नसीरुद्दीन नामक धर्मोपदेशक के प्रवचन से इतना प्रसन्न हुआ कि उसे एक लाख टके तथा दो सौ दास दिए। ये अट्ठाईस का सेकंड सब पॉइंट है। तो उस समय सती प्रथा की जो स्थिति है वो आपने यहाँ पर देखी है। अब देखिए यहाँ पर कुछ चीजें और भी बताई हैं। सुल्तान की सेवा में कार्यरत कुछ दासियाँ संगीत और गायन में निपुण थीं और इब्न बतूता सुल्तान की बहन की शादी के अवसर पर उनके प्रदर्शन से खूब आनंदित हुआ। सुल्तान अपने अमीरों पर नजर रखने के लिए दासियों को भी नियुक्त करता था। तो यहाँ पर अब आप लोग क्या करेंगे, उनतीसवां पॉइंट लिखेंगे। इब्न बतूता के अनुसार, इब्न बतूता के अनुसार सुल्तान की सेवा में कार्यरत कुछ दासियाँ संगीत और गायन में निपुण थीं। विराम विराम। इसी में आगे, सुल्तान अपने अमीरों पर नजर रखने के लिए दासियों को भी नियुक्त करता था। इसके अलावा दासों को जो है घरेलू श्रम के रूप में, यानी केवल शासक ही नहीं बल्कि यहाँ पर जो धनाढ्य परिवार होते थे वो भी दासों की खरीद फरोख्त करते थे। दासों को सामान्यतः घरेलू श्रम के लिए ही इस्तेमाल किया जाता था और इब्न बतूता ने इनकी सेवाओं को पालकी या डोले में पुरुषों और महिलाओं को ले जाने में विशेष रूप से अपरिहार्य पाया। यानी उस समय जो पालकी और डोले जो चलते थे, जिन्हें जैसे आपने देखा होगा शादी के बाद जो पालकी वाला सीन, पुरानी जो मूवियां हैं उन सब में देखने को मिलेगा कि चार आदमी इस पालकी को उठा के ले जा रहे हैं। तो उस समय का प्रचलन यही था। उस समय पालकी या डोले चलते थे जिसमें स्त्रियाँ पुरुष जाते थे और इन्हें उठाने वाले जो दास होते थे।
दासों की कीमत विशेष रूप से उन दासियों की जिनकी आवश्यकता घरेलू श्रम के लिए थी, बहुत कम होती थी। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। अब देखिए यहाँ पर इसी में ही पहला सब पॉइंट उनतीस का, दासों को सामान्यतः घरेलू श्रम के लिए इस्तेमाल किया जाता था। विराम। इसी में आगे दासों की कीमत विशेष रूप से कॉमा लगा दिया करना, विशेष रूप से उन दासियों की जिनकी आवश्यकता घरेलू श्रम के लिए थी, बहुत कम होती थी। ये आपका उनतीस का पहला सब पॉइंट है। अब देखिए यहाँ पर सती प्रथा के बारे में एक वर्णन दिया हुआ है और इस वर्णन को पढ़कर आपकी आँखों में आँसू आ जाएँगे। यह संभवतः बर्नियर के वृत्तांत के सबसे मार्मिक विवरणों में से एक है। यानी बर्नियर ने जो प्रत्यक्ष अपनी आँखों से देखा है उसका वर्णन यहाँ पर किया गया है। तो आपको समझ में आएगा कि प्राचीन भारत में या जो मध्यकालीन भारत है उसमें महिलाओं की दशा कैसी थी। लाहौर में मैंने एक बहुत ही सुंदर अल्पवयस्क विधवा, जिसकी आयु मेरे विचार से बारह वर्ष से अधिक नहीं थी, को की बलि होते हुए देखी। बलि का मतलब जिस तरह से उसको जबरन मारा जाता है उस तरह की बलि होते हुए उसने देखी है। उस भयानक नर्क की ओर जाते हुए वह असहाय छोटी बच्ची जीवित से अधिक मृत प्रतीत हो रही थी। उसके मस्तिष्क की व्यथा का वर्णन नहीं किया जा सकता है। वह कांपते हुए बुरी तरह से रो रही थी। लेकिन तीन या चार ब्राह्मण, एक बूढ़ी औरत जिसने उसे अपनी आस्तीन के नीचे दबाया हुआ था, की सहायता से उस अनिच्छुक पीड़िता को जबरन घातक स्थल की ओर ले गए। और आगे बोला गया है, उसे लकड़ियों पर बैठाया, उसके हाथ और पैर बाँध दिए ताकि वह भाग न जाए, और इस इस स्थिति में उस मासूम प्राणी को जिंदा चला दिया गया। मैं अपनी भावनाओं को दबाने में और उनके कोलाहलपूर्ण तथा व्यर्थ के विरोध को, क्रोध को बाहर आने से रोकने में असमर्थ था। देखिए, ये रियलिटी रही है, मध्यकालीन भारत की ये रियलिटी रही है। कुछ जगह पर तो स्वेच्छा से स्त्रियाँ सती होती थी, लेकिन कुछ जगह पर एक ट्रेडिशन बन चुका था, परंपरा बन चुकी थी जहाँ पर स्त्रियों को जबरन सती किया जाता था। तो उसी में से एक वृत्तांत आपके सामने यहाँ दिया हुआ है। अब देखिए यहाँ बोला गया है, बर्नियर ने सती प्रथा को विस्तृत वर्णन विवरण के लिए चुना। उसने लिखा कि कुछ महिलाएँ प्रसन्नता से मृत्यु को गले लगा लेती थी, अन्य को मरने के लिए बाध्य किया जाता था। तो यहाँ पर अब आप लोग क्या करेंगे, यहाँ पर अब आप लोग आपका उनतीसवां पॉइंट आएगा, तीसवां पॉइंट आएगा, सॉरी तीसवां पॉइंट आप लिखेंगे, बर्नियर ने लिखा है कि बर्नियर ने सती प्रथा पर लिखा है कि कुछ महिलाएँ, हालाँकि कुछ महिलाएँ प्रसन्नता से मृत्यु को गले लगा लेती थी, कॉमा अन्य को मरने के लिए बाध्य किया जाता था, जो कि बाध्य वाला वर्णन आपके सामने यहाँ पर दिया हुआ है। देखिए, मध्यकाल में सती प्रथा तो एक कुरीति थी, लेकिन ऐसा नहीं है कि महिलाओं की स्थिति बहुत ज़्यादा खराब थी। तो यहाँ वही बोला गया कि लेकिन महिलाओं का जीवन सती प्रथा के अलावा कई और चीज़ों के चारों ओर घूमता था। उनका श्रम कृषि तथा कृषि के अलावा होने वाले उत्पादन दोनों में महत्वपूर्ण था। व्यापारिक परिवारों से आने वाली महिलाएँ व्यापारिक गतिविधियों में हिस्सा लेती थीं, यहाँ तक कि कभी कभी वाणिज्यिक विवादों को अदालत के सामने भी ले जाती थी। यानी कहने का मतलब ये था कि इतनी सब कुरीतियों के बावजूद भी कुछ महिलाएँ ऐसी भी थी जो व्यापारिक गतिविधियों में भाग ले रही थी और शिक्षित, मतलब अपने परिवार में ही शिक्षित होकर वो लोग जब कोई विवाद वगैरह होते थे, वाणिज्यिक विवाद होते थे, तो अदालत के सामने भी उन मुद्दों को ये ले जाती थी। हालाँकि ऐसी महिलाओं की संख्या बहुत ज़्यादा कम रही होगी, क्योंकि व्यापार या वाणिज्य वाली महिलाएँ जो हैं अक्सर समृद्ध परिवारों से रही होंगी। तो यहाँ पर अब आप लोग इकतीसवां पॉइंट यहाँ पर लिखेंगे। इसी में ही व्यापारिक परिवारों से आने वाली महिलाएँ व्यापारिक गतिविधियों में हिस्सा लेती थीं, यहाँ तक कि कभी-कभी वाणिज्यिक विवादों को अदालत के सामने भी ले जाती थीं। तो ऐसे करके आपका ये चैप्टर अंत हो जाता है। अब देखिए आगे यहाँ पर कुछ तथ्य दिए हुए हैं, काफी सारे तथ्य तो आपने लिख लिए हैं। अल बिरूनी कब आया है उसकी तिथि दी हुई है नौ सौ तिहत्तर एक हज़ार अड़तालीस, ये तिथि दी हुई है, अल बिरूनी के बारे में लिख चुके हैं। मार्को पोलो इटली का यात्री था। देखिए इन यात्रियों के नाम लिख लीजिए, कई बार आपने देखा होगा पीसीएस में क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपके सामने ये यात्री दे दिए जाते हैं और इनके संबंधित देश पूछे जाते हैं। यानी आपके सामने जो सूची वन सूची दो, दो करके जो मैच द फॉलोइंग वाला आता है प्रश्न, तो वहाँ पर इस तरह के प्रश्न पूछ, इस, इस तरह के विकल्प वहाँ पर पूछे जाते हैं। तो आप लोग जैसे मार्को पोलो है, मार्को पोलो कहाँ से था? इटली से था। इसके अलावा अब्द अल रज्जाक कमाल, तो ये अल समरकंदी समरकंद से है, ठीक है। एक यात्री और आया है भारत में जो कि रूस का है, अफानासी निकितिच निकितिन, ये रूसी है। दुआर्ते बारबोसा पुर्तगाली है, पंद्रह सौ अठारह में भारत की यात्रा पर आया है। एक और है सैदी अली रईस, तुर्की से है। अंतोनियो मानसेरेते स्पेन से आया है। अब देखिए टेवर्नियर के बारे में पहले लिख चुके लिख चुके हैं।
और एक और है महमूद वली बल्खी, ये बल्ख से आया है। इनके बारे में आप लिख लीजिए, क्योंकि अक्सर करके आपको ऐसे प्रश्न देखने को मिलेंगे पीसीएस एग्जाम में, जहां पर एक तरफ विदेशी यात्री दिए होंगे और दूसरी तरफ उनसे उनके संबंधित देश का नाम मैच करवाया होगा। तो इसी के साथ आपका ये अध्याय खत्म हो जाता है। तो मैं ये आशा करता हूं कि आपको ये अध्याय समझ में आया होगा और आपने इसके भली भांति पूर्ण तरीके से नोट्स भी बनाए होंगे। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।